हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। एंड अभी जो हम रीडिंग आपके लिए करने वाले हैं, देखते हैं आपके पार्टनर की TRUE FEELINGS आपके लिए क्या है और क्या वो आपको ट्रू लव करते हैं नहीं, तो देखते हैं। पहले हम उनकी CURRENT FEELINGS देखेंगे और उसके बाद देखेंगे कि क्या वो आपको ट्रू लव करते हैं या नहीं। अम, एक चीज़ ध्यान से सुने, क्योंकि ये कलेक्टिव प्लस TIMELESS READING है गाइस, तो ज़रूरी नहीं है कि सबसे रेजोनेट ना हो। अगर रेजोनेट हो सो आप एनर्जी को एक्सचेंज कर सकते हो, और अगर नहीं हो तो आप <laughs> किसी और चैनल पे देख सकते हो। Okay, and thank you very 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 much जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, और जो भी मेरे चैनल पे न्यू है उनका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो शुरू करते हैं आज की रीडिंग। और मुझे टाइम लगेगा ना गाइस, तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी कि आपके लिए you know free reading session लेके आऊँ, येस नो सेशन लेके आऊँ। बट अभी थोड़ा सा बिजी शेड्यूल चला है, पर जल्दी मैं आपके लिए फ्री रीडिंग, रीडिंग भी प्रोवाइड करूँगी। ओके ओके, तो शुरू करते हैं आज की रीडिंग। सबसे पहले देखते हैं आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है। प्लीज़ अपने अपने पार्टनर का नाम थ्री टाइम मन में बोलिए या फिर उनकी फ़ोटो को ऐसे, अ, इमेजिन कीजिए, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं उनकी क्या एनर्जी आपके लिए। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए हमारे व्यूअर्स के पार्टनर की उनके लिए TRUE FEELINGS क्या है, इस टाइम पे वो उनके लिए क्या सोच रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए। हम्म, okay, Ace of Wands, hmm, Queen of Swords, hmm, okay, Two of Wands, Page of Pentacle, hmm, okay, Six of Swords, the Temperance, Tower, hmm, okay, okay, and bottom of, bottom of deck की जो एनर्जी है Wheel of Fortune. Okay, so अभी जो आपके पार्टनर की मुझे एनर्जी फील हो रही है, सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ ये कलेक्टिव रीडिंग है, तो मैं आपको ज़ोडिएक साइन नहीं बताऊंगी बिकॉज ये ऑल साइन रीडिंग है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं जो आपका पेज ऑफ पेंटिकल से आई फील के जो आपके पार्टनर है वो बहुत टाइम से आपको अप्रोच करने का ट्राई कर रहे हैं। I feel कि कुछ तो टावर मोमेंट आप लोगों की रिलेशनशिप में हुआ है जो ये चाह के भी आपकी तरफ बढ़ नहीं पा रहे हैं। कुछ तो चीज़ों की एंडिंग हुई है और बहुत ही बुरी तरीके से एंडिंग हुई है। बट नाउ इस टाइम पे जो उनकी एनर्जी है वो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपको कुछ तो कमिटमेंट देना चाहते हैं, कुछ तो ये ऑफ़र देना चाहते हैं आपको, बट कुछ तो ऐसी चीज़ें हैं जो इन्हें रोक के रख रही है। अगर आप देखोगे तो ये जो घोड़ा है वो, ये इंसान इस पे सवार होके जा तो रहा है पर ये चल नहीं रहा है। तो कहीं ना कहीं कुछ तो चीज़ें ऐसी है जो आपके इंसान को एक्शन लेने से रोक रही है या वो चाह के भी एक्शन आपकी तरफ ले नहीं पा रहे हैं। इस टाइम मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी है। देखो, ये आपके कोई क्रश हो सकते हैं, ठीक है, या आपके कोई ऐसे फ्रेंड हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि आप इन अ सिचुएशन हो, आप फ्रेंड हो, ऐसा भी हो सकता है। ये किसी किसी के लिए मुझे ऐसा भी लग रहा है, ठीक है। एंड I feel कि ये जो पार्टनर है, जो भी आपके पार्टनर है जिनके बारे में आप देख रही हो, वो आपको कुछ तो कमिटमेंट देना चाहते हैं, कुछ तो इस रिश्ते में एक स्टेप आगे बढ़ना चाहते हैं। इस रिश्ते में लिटरली न्यू बिगनिंग का मुझे फील हो रहा है कि जो आपके पार्टनर है वो इस टाइम पे आपकी तरफ न्यू बिगनिंग चाहते हैं कि आपके इस रिश्ते में न्यू बिगनिंग हो, ठीक है। ये अगर ये पार्टनर आपके ऐसे हैं जिनके साथ आपका बहुत ही टॉक्सिक रिलेशनशिप रहा है, आपके पार्टनर ने आपको चीट किया है, धोखा दिया है, या फिर आपको कभी समझा नहीं, फिर भी आपकी ये पार्टनर आपको एक इस रिश्ते की ना एक अलग से शुरुआत करना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, न्यू बर्थ करना चाहते हैं इस, इस रिश्ते का, कि जो चीज़ हुआ फॉरगेट इट, आप रिश्ते को अलग तरह से अलग तरीके से स्टार्ट करना चाहते हैं। मुझे ऐसी एनर्जी आपके पार्टनर की फील हो रही है। एंड कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपको लेके कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है इस टाइम पे कि नहीं सब कुछ सही होगा और वो सब कुछ सही कर सकते हैं। मुझे ऐसी एनर्जी आपके पार्टनर की फील हो रही है, ठीक है। एंड आपको टेंशन नहीं लेनी है, ये चीज़ें सही हो जाएगी, ठीक है। ऐसा मुझे लग रहा है। आपके पार्टनर की फीलिंग्स बहुत स्ट्रॉन्ग है आपको लेके, ऐसा मुझे फील हो रहा है। हाँ, तो अगर आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट नहीं कर रहे थे तो डोंट वरी, वो आपको कमिटमेंट भी देंगे, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं मुझे you know queen of swords से ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो आप लोगों के बीच में क्लियर नहीं हुई। हो सकता है ये कोई ऐसी बात हो जिसकी वजह से आपके बीच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रही हो, या ये कोई ऐसा सच हो सकता है जो आप चाहते थे कि मुझे खुद सामने वाला बताएं। ऐसी भी एनर्जी मुझे फील हो रही है।
You know ये कोई थॉट हो सकते हैं आपके पार्टनर के, आइडियाज़ भी हो सकते हैं आपको लेके कि कैसे मैं अपने पार्टनर के लिए स्टैंड लूँ। अगर आपके पार्टनर आपके लिए स्टैंड नहीं लेते थे, ठीक है, तो अब मुझे कहीं ना कहीं दिख रहा है कि आपके पार्टनर की थॉट ऐसी है कि आपको लेके वो बहुत ज़्यादा पोजेसिव है, बहुत ज़्यादा आपको लेके सोचते हैं, बहुत आप उनके दिलो दिमाग में चलते हो, ठीक है। अगर ये इंसान आपके लिए ऑनेस्ट नहीं थे ना, तो अभी इस टाइम पे जो इनकी एनर्जी है वो ऐसी है कि आपके साथ लिटरली लॉयल रहना चाहते हैं रिलेशनशिप में। जो भी चीज़ें हुई उसको सारी चीज़ों को पीछे छोड़ के ये अपनी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ। मुझे ऐसी भी एनर्जी कहीं ना कहीं फील हो रही है। स्ट्रेट फॉरवर्ड रहना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इन्हें कोई डर नहीं है। ये चाहते हैं कि मैं खुलेआम सबको बता दूं कि ये इंसान मेरा है और मैं इसी के साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहता हूँ। मतलब मुझे इतने जोश में आपके पार्टनर दिख रहे हैं कि उन्हें किसी का डर नहीं है, दुनियादारी का डर नहीं है, किसी का डर नहीं है कि सब कुछ सही होगा। अगर आपके पार्टनर के पास कोई दो चॉइसेस थी, ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा था कि आपके पार्टनर के पास दो चॉइसेस है और आप सोच रहे थे कि वो पता नहीं आपको चूज़ करेंगे या नहीं करेंगे, अगर या आप दोनों के बीच में किसी दो, आपके पार्टनर की लाइफ में कोई दो सिचुएशन थी जिसमें एक सिचुएशन आप थे और एक सिचुएशन कोई और थी, आपकी जॉब हो सकती है, उनकी फैमिली हो सकती है, तो यू डोंट टेक टेंशन. आपके लिए गुड न्यूज़ है, आपके पार्टनर लिटरली आपको चूज़ करने वाले हैं, ठीक है। और बहुत ही बोल्ड तरीके से, ये नहीं कि डर डर के कि नहीं यार हाय लोग क्या कहेंगे ये वो, सो नो, वो आपको लिटरली दिल से बोल्ड होके दम रख के कि नहीं ये पार्टनर मेरा है, मुझे इसके लिए स्टैंड लेना है। और मेरी एक प्रायोरिटी होती है ना लाइफ में कि आपको ये इंसान चाहिए या ये मेरे लिए पहले नंबर पर है, तो उस तरीके से आपको सिलेक्ट करेंगे ये, ठीक है। हाँ जी। एंड सेकेंड थिंग मुझे जो फील हो रहा है पेज ऑफ पेंटिकल से, अगर आपके पार्टनर ने कुछ भी ऐसा किया है जो बहुत हार्मफुल है, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में बहुत सारे क्लेशेस हुए हैं, बहुत प्रॉब्लम ही क्रिएट हुई है, ठीक है, आप हर्ट बहुत ज़्यादा हुए हैं, बिकॉज आई फील कि सडनली आपके रिश्ते में एक टावर मोमेंट आ गया था, क्योंकि टावर का कार्ड मुझे यही फील करवा रहा है कि कुछ तो ऐसा हुआ है जिससे कि आपके रिश्ते में एकदम से टावर मोमेंट आ गया था। तो अब मुझे लग रहा है अगर आप अपने पार्टनर से सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर आपको सॉरी फील करें, उन्होंने जो गलतियाँ करी है उनको वो गलतियों को सुधारे, तो यहाँ मुझे फील हो रहा है कि आपके जो पार्टनर है वो आपको लिटरली सॉरी भी कह सकते हैं, आपके लिए कोई गिफ्ट भी लेके आ सकते हैं, लिटरली रोज़ भी लेके आ सकते हैं, ऐसा भी मुझे फील हो रहा है। एंड ये सच में शर्मिंदा है, मुझे ऐसा लगता है। साथ ही मुझे ऐसा लगता है कि आपके जो पार्टनर है, ऐसा नहीं है कि वो इस रिश्ते में शुरुआत चाहते नहीं है, डेफिनेटली शुरुआत चाहते हैं, पर इसी के साथ जो मुझे एक चीज़ फील हो रही है ना, कि वो आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। ये वो थोड़े टाइम का साथ नहीं है, ये जो साथ है ना ये बहुत लॉन्ग टाइम है। इस, इस रास्ते पे ना बहुत इमोशंस है, बहुत इमोशन, बहुत प्यार, केयर, एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है। और जिस रास्ते से ये जा रहे हैं उस रास्ते में ये आपको साथ पाना चाहते हैं कि नहीं, इस रास्ते से अगर मुझे जाना है, मंजिल तक अगर पहुंचना है तो इन्हें आप ही के साथ पहुंचना है। ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है आपके पार्टनर की, ठीक है। हो सकता है ट्रैवल का कार्ड है तो हो सकता है आपके पार्टनर सोच रहे हो कि आपसे आ, मिलना चाहते हो और आपको सडनली कहे कि you know चलो आ, मैं आपको मिलने आ रहा हूँ, या लिटरली आपको कोई सरप्राइज़ दे दे, ठीक है। ऐसा भी पॉसिबिलिटीज़ है। You know साथ ही साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ एक ना ब्राइट फ्यूचर चाहते हैं, चाहते हैं कि सब कुछ सही हो, सब कुछ अलाइनमेंट में आए, ठीक है। ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है। हम्म। एंड इसी के साथ साथ अगर टेम्परेंस का कार्ड देखो तो अगर आप टेम्परेंस के कार्ड को देखोगे ध्यान से तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक एंजल है, ठीक है, और ये टू कप्स है। ये टू कप्स कौन है? आप और आपके पार्टनर, जिनकी इन दोनों कप की एनर्जी तो डिफरेंट है, बट इन दोनों एनर्जी को यूनिवर्स एक करना चाहते हैं। आपके थॉट्स, आपकी पर्सनैलिटी, आप अलग टाइप के दोनों अलग-अलग तरह के पर्सन हो सकते हो, पर आपके इमोशंस को एक करना चाहते हैं, आप दोनों को खुश रखना चाहते हैं। मतलब कहीं ना कहीं भगवान चाहते हैं कि आप दोनों एक हो, ठीक है। टेम्परेंस के कार्ड से मुझे ऐसा फील हो रहा है। एंड अगर सन का कार्ड है तो भगवान भी चाहते हैं कि नहीं, बहुत बड़ी बिग यस है कि आप दोनों के रिश्ते में सब कुछ सही आने वाला है, आपको टेंशन नहीं लेनी। एंड साथ ही आपके पार्टनर भी यही चाहते हैं कि कुछ तो ऐसा हो जिससे मैं चीज़ों को बैलेंस कर सकूँ, चीज़ों को फिर से अलाइनमेंट में लेके आ सकूँ। मुझे ऐसी एनर्जी फील हो रही है आपके पार्टनर के लिए। एंड सेकंड थिंग जो है टावर का कार्ड है, तो गाइस टावर का कार्ड आप सोच लो, हो सकता है आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक पर्सन है, ठीक है, इनमें बहुत ज़्यादा घमंड हो सकता है कि मैं तो किसी के आगे झुकने वाला नहीं। हो सकता है यही चीज़ें, इनका एटीट्यूड जो है कि मैं झुकेगा नहीं साला, <laughs> वो पुष्पा मूवी का आपको अगर ध्यान आ जाए तो, तो I feel कि आप में से कुछ लोगों के पार्टनर लिटरली बहुत ज़्यादा स्टबन है, बहुत ही ज़्यादा स्टबन कि नहीं मैं तो, मैं तो नहीं झुकने वाला हूँ, ठीक है। I feel कि आप लोगों के बीच में अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो तो I feel suddenly आप दोनों के रिश्ते का एंड हुआ है, एकदम से ही आप दोनों के रिश्ते का एंड हो गया था। ये कुछ भी रीज़न हो सकता है एंडिंग का, पर कुछ तो ऐसा हुआ है जो बहुत ही बहुत ही पेनफुल होके ख़त्म हुआ है। कुछ तो ऐसा रीज़न है, कुछ तो ऐसी गांठ आपके रिश्ते में पड़ी है जिसमें बहुत दिक्कत, बहुत ज़्यादा दिक्कत आई है। बहुत कोई रोया है, कोई रात भर सोया नहीं है। मुझे लिटरली वो नाइन ऑफ सोट वाली एनर्जी फील हो रही है कि कोई बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हुआ है, बहुत ज़्यादा एनजाइटी एनजाइटी वाली स्टेज में गया। तो I feel कि बहुत ज़्यादा किसी ने फेस किया है दुख, ऐसा मुझे फील हो रहा है। साथ ही एक चीज़ और है कि you know ये जब रिश्ता टूटा ना तो बहुत चीज़ें ऐसी बिखरी कि आप लोगों की जो नींव थी ना, पूरी नींव हिल गई रिश्ते की, फाउंडेशन ही ख़त्म हो गई जैसे एकदम से। बहुत चीज़ें ऐसी हुई होगी, ठीक है। एंड साथ ही मुझे जो द व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड जो दिख रहा है, I feel कि आपके पार्टनर अब इस रिश्ते में गुड लक चाहते हैं, चाहते हैं कि सब कुछ सही हो। I feel कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा खुश थे जब आप दोनों साथ में थे, सब कुछ अच्छा अच्छा लाइफ में हो रहा था, बट लिटरली अब वो चाहते हैं कि फिर से सब कुछ अच्छा हो, टाइम घूम के वहीं आए जहाँ पे हम बहुत ज़्यादा खुश थे, एक दूसरे के लिए स्टैंड लेते थे। लिटरली आप दोनों की किस्मत जैसे बदलने वाली हो, आपके पार्टनर एकदम से ऐसा स्टैंड लेने वाले हैं आपके लिए कि जैसे एकदम से किस्मत ही बदल गई हो, सब कुछ अलाइनमेंट में आने वाला है, ऐसी एनर्जी फील हो रही है। आप लिटरली बहुत कंप्लीट फील करोगे कि वाओ, एकदम से ही सब कुछ सही हो गया। और ये चीज़ें जो है ना, ये गुड कर्मा का रिज़ल्ट है कि आप दोनों में से किसी ने तो बहुत ज़्यादा गुड कर्मा किया है जिसका ये रिज़ल्ट है। बट आपके पार्टनर अब आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, उन्हें लगता है कि आप उनकी लाइफ का गुड लक हो, ठीक है। ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है। एंड हाँ जी, हमने पूछा था कि क्या आपके पार्टनर आपको लव करते हैं, तो यस डेफिनेटली आपके पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा सीरियस है, ठीक है। और अभी हम जो देख लेते हैं आपके लिए गाइडेंस देख लेते हैं, ठीक है, कि यूनिवर्स आपसे क्या कहना चाहते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं हमारे व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस है, वो जिस भी सिचुएशन में है उन्हें अभी इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए। हम्म हाँ जी, तो लिटरली आपकी लाइफ में ना जो पेनफुल पीरियड था ना, जिसमें बहुत ज़्यादा आप दुखी रह चुके हो, यस, ये टावर वाली एनर्जी आपने फेस करी है, क्योंकि टेन ऑफ द सोट है ना, ये बहुत हैवी एनर्जी है। इट्स नॉट अबाउट कि छोटा सा टाइम पीरियड, ये बहुत लॉन्ग पीरियड है। लिटरली कोई दो दो तीन तीन साल, लिटरली मुझे कोई लग रहा है कि चार चार साल हो गए हैं, पाँच पाँच साल हो गए हैं, आप इस एनर्जी से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हो। आप सिर्फ स्टक हो गए थे रिलेशनशिप में, इतना पेन आपने सहन किया कि आपको लग रहा था कि इससे बड़ा पेन और क्या ही होगा लाइफ में। But you don't take tension, आपकी लाइफ में लिटरली गुड लक आ रहा है। तो आपको कहा जा रहा है कि नेगेटिविटी से बाहर निकलिए, आपको नेगेटिव नहीं सोचना है, ठीक है। जितना हो सके अपने कर्मा को बैलेंस रखना है, ठीक है। एंड साथ ही साथ मैं ये भी कहूँगी आपसे कि आपको अगर हो सकता है तो आप स्पिरिचुअल चीज़ों को सुनिए, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि ये रिश्ता सही हो, बहुत सारी टेक्निक्स हैं, आप टेक्निक्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। One more guidance please. वाह, हाँ जी, I feel आप में से कुछ लोगों की जो एनर्जीज़ हैं, आपके लिए जो गाइडेंस है वो ये है कि अगर आप बहुत टाइम से इस इंसान का वेट कर रहे हो ना कि सब कुछ सही होगा, सब कुछ सही होगा, सब कुछ सही होने वाला है, सब कुछ अलाइनमेंट में आने वाला है। बस आपको अपनी सोच को पॉजिटिव रखना है, खुद को हाई वाइब्रेशन में रखना है, अच्छा अच्छा सोचना है। जितना नेगेटिव सोचोगे वो चीज़ें आप मैनिफेस्ट करते रहोगे। बट अभी मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ हाई एनर्जी में रहिए, हाई वाइब्रेशन में रहिए, सब कुछ ठीक होगा। तो आपके लिए पहले गाइडेंस देख लेते हैं। सो, आपसे कहा जा रहा है कि लक आपके फेवर में है, आपको सिर्फ अपने ऊपर ट्रस्ट रखने की ज़रूरत है और it's time to release the negativity. अगर आपको, मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले मैं यही कह रही थी कि आपको नेगेटिव एनर्जी में नहीं रहना है, ट्राई करना है कि आप हाई वाइब्रेशन में रहो, ठीक है। के लिए लव मैसेजेस निकाले थे। ओके, I think आप में से आप या आपके पार्टनर सैजिटेरियस हो सकते हैं, धनु राशि के, कैप्रिकॉन हो सकते हैं, मकर राशि के। एंड आपके पार्टनर का मैसेज है आपके लिए, thank you for the love and care you give to me. Okay, and next message for you is, your heart is the most precious gift a man could ever want. So ये थे आपके लिए लव मैसेजेस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.